अब सभी का स्वागते टेस्ट प्लैटफॉर्म पर गाई विया विए इंपॉर्टन टॉपिक जिसके बारे में अक्सर बच्चे हमसे पूछा करते हैं कि सर यह एक्जाम जुलाई में होगा कि नहीं परिक्षा होनी है चार जुन को रिजल्ट आना है तो बच्चों देखिए इसका आंसर में देना चाहता हूं कि लाइफ लास्ट में संभाव नहीं हो पाता है कि बार बार हम लोग डीटेल्ड वे में नोटिफिकेशन या आप कमिंग राम्स की बारे में बात करें तो मैं आप जुन कोई तो डिकलेर हो नहीं जाएगी डेट 18 दिन में डेकलेर हो रही है और फिर सेंटर डिसकेशन होंगे एक डिड़ महिना प्रोसेज लगता है डेट डिकलेर होने के बात भी आप इमान लीजे एक डिड़ महिना लगेगा तो अगर चार जुन से हम 4 जुलाई ले जा जुलाई में एक्जैम होगा या नहीं होगा इसके बारे में अभी आप एमान लीजे कि 70% 70% चांसे हैं जुलाई में एक्जैम होने के राइट लेकिन मेरा अपना जो इस्टेंट है वो क्या कहता है और फिर्ट से जो स्पीर्ट दिखाई गई है अभी रइट फैब और मार सब्सक्राइब कर लिए पुरानी वेकैंसी पर भी चर्चा हो रही है कि मांगी गई है कितनी वेकैंसी बाकी है कौनकों से एक्जैम फिल कर आए गए हैं उनको पहले कर आए तो यह तो आप मान लीजे असिस्टेंट प्रोफेसर यूपी टीटीट पीजीटी की जो जो पॉ सब्सक्राइब हो जाएगा बहुत लंबा सरकार खीशेगे नहीं वेकैंसी टीटीटी पीजीटीटी उन पर भी विचार किया जाएगा तो पूरे डेडिकेशन के साथ आप जुलाई को मान के चलिए ठीक है थैंक्यू वेरी माच बबाए